नमस्कार, Prabhasakshi Podcast में आप सभी का स्वागत है। आज के इस पॉडकास्ट में हम बात करेंगे सार्वजनिक संपत्ति को नुकसान पहुँचाने वालों पर क्या कहता है भारत का कानून। तो आइए सुनते हैं आज के इस पॉडकास्ट को, लेकिन उससे पहले अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो ज़रूर कर ले, ताकि हर रोज़ आप ऐसे ही इंटरेस्टिंग और जानकारीपूर्ण पॉडकास्ट सुन सकें। भारतीय सेना को भविष्य की ज़रूरत के अनुसार सजाने, संवारने और तैयार करने के लिए केंद्र सरकार ने अग्निपथ योजना की शुरुआत की है। तमाम रक्षा और सैन्य विशेषज्ञ इसे सेना के सुधारों को लेकर क्रांतिकारी कदम बता रहे हैं, लेकिन योजना के कई प्रावधानों को लेकर विरोध प्रदर्शन भी देखने को मिल रहा है। सरकार जल्द ही ये योजना लागू करने जा रही है। साथ ही लोगों की सारी आशंकाओं को भी निर्मूल साबित करने के लिए कोई कसर नहीं छोड़ रही है। देश के कई राज्यों में हिंसक प्रदर्शन हो रहे हैं। इन प्रदर्शनों के दौरान सरकारी और निजी संपत्ति को लगातार निशाना बनाया जा रहा है। रेलवे को कई ट्रेनों को रद्द करना पड़ा है। उत्तर प्रदेश से लेकर बिहार तक प्रदर्शनकारी रेलवे की संपत्ति को नुकसान पहुँचा रहे हैं। अब तक दर्जनों ट्रेनों को जला दिया गया है, पटरियाँ उखाड़ ली गई हैं और ट्रेनों में पथराव करने की कोशिश भी की गई है। अग्निपथ योजना के विरोध में रेलवे ट्रैक जलाने और तोड़फोड़ करने वाले युवाओं का फ्यूचर खतरे में पड़ सकता है। इनके लिए सेना के दरवाजे हमेशा के लिए बंद हो सकते हैं। अग्निपथ भर्ती योजना की घोषणा के बाद व्यापक हिंसा हुई है। पैगंबर मोहम्मद पर की गई टिप्पणियों के बाद राष्ट्र ने हिंसा भी देखी थी। इन सभी मामलों में दंगाइयों ने सड़कों पर उतरकर संपत्ति को नुकसान पहुंचाया है, करोड़ों रुपए की सार्वजनिक संपत्ति को नष्ट किया है। पिछले तीन दिनों में प्रदर्शनकारियों द्वारा ट्रेनों में आग लगाने की घटना भी देखने को मिली है। इस प्रकार के मामलों से निपटने के लिए सार्वजनिक संपत्ति के नुकसान की रोकथाम अधिनियम उन्नीस सौ चौरासी में पेश किया गया था। संसद द्वारा अधिनियमित अधिनियम सार्वजनिक संपत्ति को नुकसान की रोकथाम और उससे जुड़े मामलों के लिए लाया गया था। यह अधिनियम 28 जनवरी उन्नीस सौ चौरासी को प्रभावी हुआ। सार्वजनिक संपत्ति की परिभाषा। सार्वजनिक संपत्ति का अर्थ है कोई भी संपत्ति, चाहे वह अचल हो या चल, किसी भी मशीनरी सहित जो स्वामित्व में हो या उसके कब्जे में हो या उसके नियंत्रण में हो। केंद्र सरकार, राज्य सरकार, कोई भी स्थानीय प्राधिकरण, केंद्रीय अनंतिम या राज्य अधिनियम द्वारा स्थापित या उसके अधीन कोई भी नियम, कंपनी अधिनियम 1956 की धारा 617 में परिभाषित कोई भी कंपनी, ये ऐसी कंपनियाँ हैं जो सरकार के पास होती हैं जिसमें केंद्रीय राज्य सरकार के पास इक्यावन प्रतिशत से कम चुकता शेयर पूंजी नहीं होती है।
आईटी में एक कंपनी भी शामिल है जो सरकारी कंपनी की सहायक कंपनी है। सार्वजनिक संपत्ति को नुकसान पहुँचाने वाली शरारतें। जो कोई भी प्रकृति की सार्वजनिक संपत्ति के संबंध में कोई कार्य करके शरारत करता है, उसे पाँच साल तक की कैद और जुर्माने के साथ दंडित किया जाता है। आग या विस्फोटक पदार्थ से सार्वजनिक संपत्ति को नुकसान पहुँचाने वाली शरारत। जो कोई भी आग या विस्फोटक पदार्थ द्वारा अपराध करता है, उसे कठोर कारावास से दंडित किया जाएगा, जिसकी अवधि एक वर्ष से कम नहीं होगी, लेकिन जुर्माने के साथ इसे दस वर्ष तक बढ़ाया जा सकता है। अधिनियम में यह भी कहा गया है कि उपरोक्त अपराधों के आरोपी या दोषी व्यक्ति को यदि हिरासत में है तो उसे जमानत पर या अपने स्वयं के मुचलके पर रिहा नहीं किया जाएगा, जब तक कि अभियोजन पक्ष को ऐसी रिहाई के लिए आवेदन का विरोध करने का अवसर नहीं दिया गया हो। धारा 427 भारतीय दंड संहिता, जो कोई भी शरारत करता है और 50 रुपये या उससे अधिक की राशि को नुकसान पहुंचाता है, उसे दो साल तक की कैद या जुर्माना दोनों से दंडित किया जाएगा। धारा 425 आईपीसी, जो कोई भी इस आशय से या यह जानते हुए कि वह जनता या किसी व्यक्ति को गलत तरीके से नुकसान पहुँचा सकता है, किसी भी संपत्ति को नष्ट करता है या किसी भी संपत्ति में या इस तरह के किसी भी बदलाव का कारण बनता है, इसकी स्थिति के रूप में इसके मूल्य या उपयोगिता को नष्ट या कम कर देना है या उन्हें हानिकारक रूप से प्रभावित करता है, शरारत करता है। इसके अलावा और किसी भी तरह के बवाल में शामिल होने पर आईपीसी की धारा एक और 148 के तहत केस दर्ज हो जाती है। भारतीय दंड संहिता 1860 की धारा 148 में घातक आयुध से लैस होकर दंगा करना परिभाषित किया गया है। आईपीसी की धारा 148 के अनुसार कोई घातक आयुध का उपयोग करके दंगा करने पर तीन साल की सजा हो सकती है या फिर आर्थिक जुर्माना भी लगाया जा सकता है या दोनों से दंडित किया जा सकता है। हिंसक प्रदर्शन में शामिल युवाओं का क्या होगा भविष्य? हिंसा कभी भी अनुकूल परिणाम नहीं देती है, इसका नतीजा हमेशा गलत होता है। वैसे तो भारत में सरकारी सेवा के मामले में पुलिस केस दर्ज होने को लेकर कोई एक कानून नहीं है, लेकिन अलग-अलग राज्यों में सेवा नियम बने हुए हैं, जिसके तहत कहा जा सकता है कि जो लोग विरोध के नाम पर उपद्रव कर रहे हैं वे सेना तो क्या किसी भी सरकारी नौकरी में जाने के लायक नहीं रहेंगे। कोई भी पुलिस केस दर्ज होने के बाद भविष्य चौपट हो जाता है।
सेना में फिजिकल लिखित परीक्षा में पास कर सिलेक्ट होने के बाद जब स्थानीय थाने से पुलिस वेरिफिकेशन कराया जाता है तो चयन अस्वीकृत कर डिस्क्वालीफाई कर दिया जाता है। इसके अलावा अगर कोई भी व्यक्ति या अभ्यर्थी छोटे मोटे अपराध में शामिल हुआ और उससे सीआरपीसी की धारा 107 और एक सौ इक्यावन के तहत बॉन्ड भरवा कर वादा लिया जाता है कि वह आगे कभी भी अपराध में शामिल नहीं होगा। तो आज के लिए इतना ही। अगले पॉडकास्ट में किसी और मुद्दे पर देंगे विस्तृत जानकारी। जुड़े रहिए Prabhasakshi के साथ।